तो दोस्तों अभी मैं आप सभी के सामने लाइव एग्जांपल करके दिखाने वाला हूं कि यहां पे मैं अपने इस फ़ोन के अंदर स्टेटस लगा रहा हूं और ये बंदा मेरा स्टेटस देख ले रहा है, लेकिन मुझे इस फ़ोन के अंदर पता ही नहीं चल रहा है कि ये मेरा स्टेटस देख भी रहा है कि नहीं देख रहा है। साथ ही साथ मेरे व्हाट्सएप के अंदर यहाँ पे जीरो व्यूज ही दिखा रहा है, कोई मेरा WhatsApp Status देखता ही नहीं है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आप बिल्कुल सही वीडियो तक पहुंच चुके हो। आज मैं आपको कुछ ऐसे कारण बताऊंगा और कुछ ऐसे सॉल्यूशन बताऊंगा जिससे कि आप यहां पे नो व्यूज वाला जो प्रॉब्लम है उसको आप ठीक कर सकते हैं। लेकिन कैसे, इसके लिए आप सभी को यहाँ पे मैं आपको लाइव एग्जाम्पल करके दिखाता हूँ। तो ये मैं गया अपने व्हाट्सअप के अंदर, यहाँ पे मैं कुछ व्हाट्सअप स्टेटस अपडेट कर देता हूँ। तो ये मैंने तीन स्टेटस को अपडेट पे लगा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं तीनों स्टेटस को लगा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सेंडिंग हो रहा है, ये देखिए तीनों स्टेटस मेरा सेंड हो चुका है। यहाँ पे जीरो जीरो व्यूज दिखा रहा है, ठीक है। देख सकते हैं किसी में भी अभी एक भी व्यूज अपडेट नहीं हुआ है, देख रहे हैं ना, नो व्यू येट है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए इसके अंदर भी WhatsApp Status जो है लगाया इस बंदे ने वो आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम कहाँ है, अगर ये बंदा आपके स्टेटस को देख ले रहा है फिर भी यहाँ पे आपको व्यूज नहीं शो कर रहा है। मान लीजिए कि आपने किसी का स्टेटस शो कर लिया, मान लीजिए कि आपने जो स्टेटस लगाया यहाँ पे इस बंदे ने देख लिया, फिर भी आपको यहाँ पे व्यूज अपडेट नहीं हो रहा है, तो इसका एक ही कारण है कि इस बंदे ने अपने फ़ोन के अंदर एक सेटिंग को बंद कर दिया है, इसके वजह से आपको यहाँ पे व्यूज अपडेट नहीं हो रहा है। मान लीजिए कि यहाँ पे मेरा तीन स्टेटस लगाया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक स्टेटस को देख लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं एक स्टेटस को दिखाऊंगा तो यहाँ पे देखिएगा कि वन व्यूज अपडेट हो जाएगा। देखिए हो गया ना, वन व्यूज अपडेट हो गया। एक ही स्टेटस को मैंने देखा है। यहाँ पे मैं अपडेट के अंदर गया, देखिए यहाँ पे एक ही स्टेटस पे जो ग्रीन कलर है वो अब डार्क कलर हो गया, ठीक है। तो एक स्टेटस देखा तो यहाँ पे देखिए व्यूज अपडेट हो गया। अब अगर ये बंदा एक सेटिंग को बंद करके आपका स्टेटस देखेगा तो आपको व्यूज अपडेट नहीं होगा। यहाँ पे देखिए ये बंदा चैट वाले ऑप्शन में रहेगा, तीन डॉट पे जाएगा, सेटिंग में जाएगा, प्राइवेसी में जाएगा। यहाँ पे अगर इस सेटिंग को बंद करके अब आपके WhatsApp Status को देखेगा तो आपके पास व्यूज अपडेट नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए इस पर मैंने क्लिक किया, अब देखिए यहाँ पे आपके पास व्यूज अपडेट नहीं होगा। ये देखिए मैंने स्टेटस पूरा देख लिया, दूसरा वाला भी देख लिया, फिर भी यहाँ पे इसको पास व्यूज अपडेट नहीं गया, लेकिन पहले वाले में तुरंत चला गया था। तो यहाँ पे इसके फ़ोन के अंदर हो सकता है कि आप जो भी स्टेटस लगा रहे हो, जो बंदा देख रहा है आपका स्टेटस, वो अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पे ये सेटिंग करके रखा होगा, इसकी वजह से आपको यहाँ पे जीरो व्यूज दिखा रहा है, ठीक है। पहला आप सभी समझ गए। तो अगर सामने वाला अपने फ़ोन में ये सेटिंग को ऑन कर लेता है, फिर आपका स्टेटस देखता है तो वहाँ पे व्यूज अपडेट हो जाएगा। अब दूसरा कारण क्या हो सकता है, दूसरा कारण ये हो सकता है कि आपने ही वो सेटिंग अपने फ़ोन के अंदर बंद कर दिया है, इस वजह से आपके व्यूज अपडेट नहीं हो रहे या फिर आपका कोई स्टेटस नहीं देख रहा है। तो वो कैसे हो सकता है? तो मान लीजिए कि यहाँ पे अगर आप ये चीज़ बंद रखोगे तो यहाँ पे आपको कुछ और ही लिखेगा, यहाँ पे जीरो व्यूज नहीं लिखेगा, कुछ और लिखेगा। तो चलो मैं आपको बंद करके दिखाता हूँ। तो बंद कहाँ से होता है वो सेटिंग, चैट में गया, तीन डॉट पे गया, सेटिंग में गया, प्राइवेसी में गया। यहाँ पे अगर मैं इसको बंद कर दूंगा तो देखिएगा कि यहाँ पे मुझे कुछ अलग तरीके से ही लिखेगा। तो यहाँ पे अगर मैं आ जाता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको लिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इस तरीके से लिख रहा है तो आपके फ़ोन के अंदर ये जो सेटिंग है प्राइवेसी के अंदर रीड रिसिप्ट वाला वो बंद हो चुका है, इसकी वजह से यहाँ पे ऐसा लिख रहा है। और अगर कोई और आपका स्टेटस देखेगा तो आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको बंद करने के लिए क्या करना होगा, वापस से यहाँ पे आपको वही सेटिंग में जाना होगा, ठीक है, और प्राइवेसी में जाना होगा और इसको अगर ऑन कर दोगे तो अब आपको व्यूज अपडेट होने लगेगा। तीसरा कारण ये हो सकता है कि आप अपने व्हाट्सएप में स्टेटस लगा रहे हो और आपके व्हाट्सएप में कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं आ रहे हैं या फिर आपने अपने व्हाट्सएप में कॉन्टैक्ट सेव ही नहीं करा है, तो इसकी वजह से भी आपके व्हाट्सएप पर जीरो व्यूज दिखा रहे होंगे। चौथा क्या कारण हो सकता है कि आपने जो भी स्टेटस लगाया है, ठीक है, अगर आप कोई भी स्टेटस लगाने जा रहे हो, जैसे कि मैं अभी एक स्टेटस आपके सामने लगा रहा हूँ, यहाँ पे अगर मैं स्टेटस लगाने जाऊँगा तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखना मिलता है स्टेटस और टू इंक्लूडेड। तो यहाँ पे अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे जो आप स्टेटस लगा रहे होगे वो यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति या फिर दो पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए लगा रहे होगे, इसकी वजह से आपको ज़्यादा व्यूज आपके WhatsApp Status पे नहीं मिल रहे होंगे। तो यहाँ पे आपको माई कॉन्टैक्ट कर देना है। अब आप कोई भी स्टेटस लगाओ, आपके स्टेटस पे व्यूज एकदम भर के आएंगे और जितने आपके कॉन्टैक्ट सेव होंगे वो सभी लोग अगर आपका देखेंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट होगा ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी यहाँ पे समझ चुके होंगे कि माई कॉन्टैक्ट पे लगाइएगा तो सभी लोग देखेंगे, माई कॉन्टैक्ट एक्सपेक्ट पे लगाएंगे तो यहाँ पे कुछ लोगों को मैंने मना करके रखा है कि ये लोग मेरा स्टेटस ना देखें तो ये लोग मेरा स्टेटस नहीं देखेंगे। तो उम्मीद है कि आप सभी समझ चुके होंगे कि ये चीज़ आप कैसे कर सकते हैं कि आपके स्टेटस पे कोई नहीं देख रहा है कुछ भी, आपका स्टेटस कोई व्यूज नहीं कर रहा है, तो उसको कैसे वापस से करा सकते हैं। धन्यवाद।